नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel last date में। मैं आपका दोस्त अनुज स्वागत करता हूं अपने नए वीडियो में। तो आज हम बात करेंगे CRPF constable technical and tradesman recruitment 2023 की जो नई वैकेंसी आई है उसके बारे में। तो चलो देख लेते हैं क्या क्वालिफिकेशन मांगा गया है, क्या Age Limit रहने वाली है। तो चलो बात करते हैं। यहाँ पे सबसे पहले दिया गया है क्वालिफिकेशन डिटेल। तो जो एज दी गई है आपकी, एज की अगर बात की जाए, age limit of CRPF constable technical tradesman vacancy 2023। तो यहाँ पे देख सकते हैं the age limit for the recruitment in 18 से 23 year for all post except driver post 21 से 27। तो यहाँ पे जो सभी पोस्ट के लिए उम्र है वो 18 से 23 वर्ष रखी गई है, लेकिन जो ड्राइवर के लिए पोस्ट है उसके लिए उम्र आपकी 21 से 27 ईयर तक रखी गई है। अगर आपकी उम्र 1/8/2023 तक 18 से 23 के बीच है तो आप इसके लिए एलिजिबल हैं। अगर बात की जाए OBC के लिए तो यहाँ पे एज रिलैक्सेशन भी दिया गया है 3 साल का। अगर आप एससी कैटेगरी से आते हैं तो आपको 5 साल का एज रिलैक्सेशन देखने को मिल जाएगा। अब यहीं बात करते हैं अगर सैलरी डिटेल की, तो पे स्केल 21,700 से 69,100 Level-3 की यहाँ पे सैलरी आपको देखने को मिल जाएगी। वहीं अगर बात की जाए Application Fees की, तो कैटेगरी वाइज इसकी Application Fees रखी गई है। जो यूआर और OBC और उसी के साथ ईडब्ल्यूएस के लिए जो फ़ीस है वो 100 रुपये रखी गई है। वहीं एससी, ST और ESM फीमेल जो महिलाएं हैं उनके लिए और एससी, ST और साथ में ESM वालों के लिए ज़ीरो फीस है, तो उनके लिए कोई फ़ीस नहीं रखी गई है। वहीं अगर बात की जाए Important Dates की, तो यहाँ पे जो डेट है स्टार्टिंग डेट उसको आप देख सकते हैं 27/3/2023 से। अप्लाई Last Date अगर बात की जाए तो 25/4/2023 तक आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो 27/3/2023 से आप इसके एप्लीकेशन स्टार्ट हो जाएंगे, आप इसमें फॉर्म फिल कर सकते हैं। उसके बाद अगर बात की जाए एडमिट कार्ड की, तो इसके जो एडमिट कार्ड हैं वो 20 से 25 जून को रिलीज़ कर दिए जाएंगे। तो फॉर्म भरने के बाद 20 से 25 जून को आपको इसके एडमिट कार्ड देखने को मिल जाएंगे। वहीं अगर बात की जाए एग्ज़ाम डेट की, तो यहाँ पे 1 से लेके 3 जुलाई तक इसके एग्ज़ाम चलेंगे। 1 से लेके 3 जुलाई तक इसके एग्ज़ाम होंगे। उसके बाद बात की जाए सिलेक्शन प्रोसेस की, तो यहाँ पे उन्होंने सिलेक्शन प्रोसेस दिया गया है CRPF constable technical tradesman vacancy 2023 के लिए। सबसे पहले है जो आपका ए, वो रहने वाला है आपका एग्ज़ाम। तो सबसे पहले कंप्यूटर बेस्ड एग्ज़ाम होगा आपका, उसके बाद यहाँ पे स्किल टेस्ट होगा, उसके बाद फिज़िकल और उसके बाद डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, उसके बाद मेडिकल टेस्ट। तो सबसे पहले आपको रिटन टेस्ट देना होगा।
उसके बाद अगर बात की जाए apply process of CRPF constable telecom technical tradesman vacancy की, तो आप इसके लिए अप्लाई इसकी सीधे जो लिंक दिए गए हैं इम्पोर्टेंट उनसे जाके अप्लाई कर सकते हैं, या फिर सरकारी रिजल्ट डॉट कॉम पर जाके भी आप अप्लाई कर सकते हैं। तो इसके लिए आपको कोई भी ऑफलाइन अप्लाई नहीं करना है, आपको ऑनलाइन ही अप्लाई करना है। किसी भी साइट पे जाके आप अप्लाई कर सकते हैं। उसके लिए आप सरकारी रिजल्ट डॉट कॉम, सरकारी एग्ज़ाम डॉट कॉम, इन पे जाके आप अप्लाई कर सकते हैं। तो जो पोस्ट है वो काफ़ी अच्छी हैं और वैकेंसी भी बहुत ज़्यादा है, नौ हज़ार प्लस वैकेंसी है। आप लोग इसमें अप्लाई कीजिए। और अगर बात की जाए इसके सिलेबस की, तो सिलेबस में आपका मैथ, रीजनिंग, जीके जीएस और हिंदी इंग्लिश में से आप जो अच्छा लगे आप सिलेक्ट कर सकते हैं। और काफ़ी अच्छी पोस्ट है, इसके लिए आप अप्लाई करें। और जो आपका जीडी का सिलेबस था वही सेम सिलेबस रहने वाला है। और सबसे बेस्ट अच्छी बात यह है कि इस यह जो पोस्ट है वो टेंथ पास से है। आपने अगर टेंथ पास कर रखा है तो आप इसके लिए एलिजिबल हैं। और काफ़ी अच्छी पोस्ट है, कुक है, बार्बर है, माली है, वाटर करियर है, इन सब के लिए आपको पोस्ट देखने को मिल जाएंगे। तो दोस्तों वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। Thank you.